गुड मॉर्निंग थर्ड क्लास बेटा मैंने आप लोगों को Maths में एक्सरसाइज 7.3 बताया था 7.4 बताया था और 7.5 बताया था। मैंने आप लोगों को ये कहा था कि इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं तो आपको सारे करने की ज़रूरत नहीं है। आपको मैं कुछ क्वेश्चंस जो सेलेक्टिव क्वेश्चंस होंगे वो दूँगी, वही आपको करना रहेगा, जो मैं आपको लाइव क्लास के टाइम पे बता चुकी हूँ कि मैं आपको 7.3, 7.4 और 7.5 का मिलाकर कुछ क्वेश्चन दूँगी और आपको वही करना है, ठीक है। आपको ये पूरी पूरी एक्सरसाइज नहीं करनी है, मैंने आपको बता दिया था। तो ये 7.5 तक का यहाँ तक के मैंने आपके लिए प्रिपेयर कर लिया है, वहीं से मैं आपको समझा देती हूँ। ये देखो 7.3 से लेकर 7.5 तक के मैंने आपके लिए 21 क्वेश्चंस प्रिपेयर किए हैं, ठीक है। तो ये जो 21 क्वेश्चंस हैं यही आपको करने हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको नहीं करना है। एक्सरसाइज 7.3 से 7.5 के लिए इसमें से मैंने सेलेक्ट करके 21 क्वेश्चंस आपके लिए बना दिए हैं। ये 21 क्वेश्चंस ही मैं आपको पीडीएफ में भेज रही हूँ और यही आपको अपने नोटबुक्स में करना भी है। तो देखो प्रैक्टिस आप सारे की कर सकते हैं, लेकिन नोटबुक में करने के लिए यही है, है ना। प्रैक्टिस आप कोई भी क्वेश्चन की कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखो हम लोग डिवाइड कर रहे थे लॉन्ग डिवीजन मेथड से, तो मैंने आपको डिवीजन सिखाया था। जैसे आपको अगर क्वेश्चन में गिवन है कि 29 को डिवाइड करना है आपको 2 से, तो आप क्या करेंगे, 2 को आप यहाँ लिख-, लिखेंगे, 29 को आप यहाँ पर लिखेंगे। फिर आप ये देखेंगे, पहले आप फर्स्ट डिजिट लेंगे। फर्स्ट डिजिट में आप देखेंगे कि ये इक्वल है या बड़ा है या छोटा है। अगर ये जो अंदर डिजिट है ये इक्वल है या फिर बड़ा है तब तो हम डिवाइड करेंगे एक ही डिजिट से, और अगर ये छोटा है तो हमें दूसरा डिजिट भी साथ में लेना पड़ता है, ठीक है। अभी आपको ये क्लियर नहीं हुआ होगा, लेकिन जब मैं आगे क्वेश्चन कराऊंगी तो आपको और क्लियर होगा। अभी के लिए आप इतना समझो कि आपको 2 से 29 को डिवाइड करना था। आपने क्या किया, पहले एक डिजिट लिया और आपने ये देखा क्या 2 के टेबल में 2 आता है, और आता है तो कितनी बार में आता है। तो आपको पता है 2 वन ज़ा टू होता है, तो आपने लिखा 2 वन ज़ा टू। फिर आपने 2 में से 2 को माइनस किया तो 0। अभी जो सेकंड डिजिट थी इसको आप यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर आपने 9 लिख दिया। अब आप देखेंगे क्या 2 के टेबल में 9 आता है, अगर आता है तब तो वैसे, और अगर नहीं आता है तो 9 से छोटा कौन सा नंबर आता है, 9 से ठीक छोटा कौन सा नंबर आता है। तो हमने देखा 2 के टेबल में 9 तो आता ही नहीं है। फिर 9 से छोटा क्या आता है, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट। अगर हम टू फाइव ज़ा लेते तो वो 10 होता और 10 तो 9 से बड़ा हो गया, इसलिए हम टू फोर ज़ा लेंगे, टू फोर ज़ा एट। फिर 9 में से 8 गया तो 1, तो हमारा क्वोशेंट हो गया 14 और हमारा रिमाइंडर हो गया 1।
ऐसे ही देखिए ये क्वेश्चन 69 को हमें डिवाइड करना था सिक्स से। तो हमने देखा क्या सिक्स के टेबल में सिक्स आता है? बिल्कुल आता है, सिक्स वन ज़ा सिक्स। सिक्स में से सिक्स गया तो ज़ीरो, फिर हमने नाइन यहाँ पर उतारा। फिर हमने देखा क्या सिक्स के टेबल में नाइन आता है, और अगर नहीं आता तो नाइन से ठीक छोटा कौन सा नंबर आता है? तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। अब ट्वेल्व तो नाइन से बड़ा हो गया, हमें तो नाइन से छोटा चाहिए था, तो हम सिक्स वन ज़ा सिक्स ले लेंगे। सिक्स वन ज़ा सिक्स, फिर नाइन में से सिक्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थ्री हमारा रिमाइंडर हो जाएगा। तो क्वोशेंट इलेवन और थ्री रिमाइंडर हो गया हमारा। ऐसे ही देखो मैं आपको कुछ रैंडम क्वेश्चन करा देती हूँ, जैसे कि अब ये देखो इसमें थ्री डिजिट्स हैं। अभी तक हमने यहाँ तक जो किए वो टू डिजिट वाले नंबर थे, और अब देखो हमें थ्री डिजिट को थ्री डिजिट्स को करना है। तो फोर से हमने 845 को डिवाइड किया। सबसे पहले हमने देखा क्या फोर की टेबल में एट आता है? आता है, फोर टू ज़ा एट, एट में से एट को सब्ट्रैक्ट किया तो ज़ीरो। अब हम ये जो फोर है इसको यहाँ लिखेंगे, ठीक है, सारे नंबर को साथ नहीं लेंगे, एक एक करके लेंगे। हमने फोर को यहाँ लिखा, क्या फोर के टेबल में फोर आता है? बिल्कुल आता है, फोर वन ज़ा फोर, फिर फोर में से फोर गया तो ज़ीरो। अब हम इस फाइव को यहाँ पर लिखेंगे। अब देखेंगे क्या फोर के टेबल में फाइव आता है, और अगर नहीं आता तो फाइव से छोटा कौन सा नंबर आता है। तो हमने किया फोर वन ज़ा फोर, फिर फाइव में से फोर गया तो वन, तो रिमाइंडर वन है, क्वोशेंट हमारा टू हंड्रेड एंड इलेवन है। ऐसे ही देखो रैंडमली ये क्वेश्चन देख लेते हैं। 368 को डिवाइड करना था थ्री से, तो हमने देखा सबसे पहले हमने थ्री को थ्री से किया, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री में से थ्री गया तो ज़ीरो, फिर हमने सिक्स यहाँ पर लिखा, फिर हमने किया थ्री टू ज़ा सिक्स, फिर सिक्स में से सिक्स गया तो ज़ीरो, फिर हमने एट को यहाँ लिखा। अब हमने देखा क्या थ्री की टेबल में एट आ रहा है, थ्री के टेबल में एट नहीं आता है, तो एट से छोटा कौन सा नंबर आता है, वो है थ्री टू ज़ा सिक्स। अगर हम थ्री थ्री ज़ा लेते हैं तो वो नाइन हो जाता जो कि एट से बड़ा है, हमें एट से छोटा चाहिए, इसलिए हमने थ्री टू ज़ा सिक्स लिया। फिर एट में से सिक्स गया तो टू, तो हमारा क्वोशेंट हो गया वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी टू और हमारा रिमाइंडर हो गया टू। इसी तरह हमने और भी क्वेश्चंस किए, जैसे थ्री डिजिट के बाद अब हमने फोर डिजिट वाले नंबर से भी किया। जैसे ये देखो ये फोर डिजिट वाले नंबर से, अब देखो नाइन सिक्स थ्री नाइन को हमें डिवाइड करना था थ्री से, थ्री को हमने बाहर लिखा, नाइन सिक्स थ्री नाइन को हमने अंदर लिखा। सबसे पहले थ्री को नाइन से करेंगे तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन में से नाइन गया तो ज़ीरो। फिर थ्री को सिक्स से करेंगे, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स में से सिक्स गया तो ज़ीरो। फिर थ्री को इस थ्री से करेंगे तो थ्री वन ज़ा थ्री, फिर थ्री को इस नाइन से करेंगे तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो हमारा रिमाइंडर बचा ज़ीरो और क्वोशेंट है हमारा three two one three, three thousand two hundred and thirteen. उसी तरह देखो एक और क्वेश्चन है जिसमें फोर डिजिट्स हैं, ये रहा।
टू से डिवाइड करना था हमें सिक्स फोर एट थ्री को। Six thousand four hundred eighty three को हमें टू से डिवाइड करना था। तो पहले टू को सिक्स से करेंगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स में से सिक्स गया तो ज़ीरो। अब इस फोर को यहाँ लिख लेंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर में से फोर गया तो ज़ीरो। अब एट को यहाँ लिखेंगे, टू फोर ज़ा एट, एट में से एट गया तो ज़ीरो। अब इस थ्री को यहाँ पर लिखेंगे, लेकिन टू की टेबल में थ्री तो आता ही नहीं है, तो क्या करेंगे, थ्री से छोटा नंबर ले लेंगे, तो टू वन ज़ा टू, क्योंकि अगर हम टू टू ज़ा लेते तो वो फोर होता, जो कि थ्री से बड़ा है, हमें थ्री से ठीक छोटा नंबर चाहिए, इसलिए हमने टू वन ज़ा टू लिया। थ्री में से टू गया तो वन, तो रिमाइंडर हमारा वन रह गया, हमारा क्वोशेंट आ गया three thousand two hundred and forty one. ऐसे ही एक और क्वेश्चन देख लीजिए, जैसे देखिए यहाँ पर है नाइन ज़ीरो सिक्स एट को डिवाइड करना था थ्री से, तो थ्री को पहले हमने नाइन से किया तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन में से नाइन गया तो ज़ीरो। अब यहाँ पर ज़ीरो था तो हम इस ज़ीरो को यहाँ लेके आएंगे। अब अगर हम थ्री वन ज़ा लेंगे तो थ्री वन ज़ा तो थ्री हो जाता है, वो तो ज़ीरो से बड़ा है, तो हम क्या करेंगे, हम थ्री ज़ीरो ज़ा ज़ीरो कर देंगे। हमें पता है कि जब भी हम किसी नंबर को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो ज़ीरो ही होता है, इसलिए हमने क्या किया, हमने थ्री ज़ीरो ज़ा ज़ीरो कर दिया। फिर हमने सिक्स को यहाँ पर लिखा, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स में से सिक्स गया तो ज़ीरो। फिर हमने एट को यहाँ पर लिखा। अब देखो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन। अगर हम थ्री थ्री ज़ा लेते तो वो नाइन हो जाता, जो कि एट से बड़ा है, हमें छोटा चाहिए, इसलिए हमने थ्री टू ज़ा सिक्स लिया। एट में से सिक्स गए तो टू, तो हमारा रिमाइंडर टू क्वोशेंट हो गया हमारा थ्री थाउजेंड ट्वेंटी टू। ठीक है, तो इस तरह मैंने आपको टू डिजिट से, थ्री डिजिट से और फोर डिजिट से डिवीजन करना सिखाया। ये सिंपल डिवीजन है, इसमें हमें रीग्रुपिंग नहीं करनी पड़ रही है। अब ये रीग्रुपिंग क्या होता है ये हम अपने लाइव क्लास में समझेंगे। फिर हम कुछ ऐसे क्वेश्चन करेंगे जिसको, जिसमें हमें रीग्रुपिंग करके करना रहता है। अभी ये सिंपल क्वेश्चंस थे तो आपको मैंने लाइव क्लास में भी समझा दिया था, अभी भी मैंने समझा दिया है। तो ये जो ट्वेंटी वन क्वेश्चंस हैं जो मैं आपको सेंड कर रही हूँ, ये ट्वेंटी वन क्वेश्चंस आप अपने नोटबुक्स में कंप्लीट कर लेना। फिर आगे का जो चैप्टर है वो हम लाइव क्लास के टाइम पर डिस्कस करेंगे। मिलेंगे फिर अपने नेक्स्ट क्लास में। Till then bye, take care.